नमस्कार दोस्तों, कोरोना से जारी वैश्विक जंग में वैक्सीन के स्तर पर भी भारत की भूमिका महत्वपूर्ण होने जा रही है। पैरासीटामोल और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवा की मांग के बाद दुनिया के कई देश अब भारत से कोरोना वैक्सीन की मांग कर रहे हैं। पिछले सप्ताह भारत में कोरोना के खिलाफ वैक्सीनेशन अभियान शुरू होने के बाद अन्य देशों में भी इसकी मांग जोर पकड़ने लगी है और स्थिति यह है कि दुनिया के बानवे देशों ने मेड इन इंडिया वैक्सीन के लिए भारत से संपर्क किया है। इससे वैक्सीन हब के रूप में भारत की साख और मजबूत हुई है। दोस्तों, वर्ल्ड के सबसे बड़े वैक्सीन निर्माता और एक्सपोर्टर के रूप में भारत ने अपनी छवि अभी तक बरकरार रखी हुई है, यानी कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन डेवलपर है और एक्सपोर्टर है। दूसरे देश दो कारणों से भारत की वैक्सीन की मांग कर रहे हैं। पहला, भारत में निर्मित वैक्सीन के नेग्लिजिबल साइड इफेक्ट्स और दूसरा, भारत की वर्तमान सरकार की वसुधैव कुटुंबकम व फ्रेंडली वैक्सीन सप्लाई की पॉलिसी को। फिलहाल यह एक्सपोर्ट यानी कि यह निर्यात सरकारी स्तर पर ही किया जाएगा, मतलब G to G government to government level पर ही यह एक्सपोर्ट होगा। जैसे आम वेपन्स का होता है, यानी कि आप वेपन्स यानी कि आर्मी के लिए कोई भी वेपन्स खरीदता है कोई भी देश तो वो जी टू जी होता है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डीलिंग होती है। उसके बाद ही जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है एक्सपोर्ट करती हैं दूसरे देश में। भारत सरकार के कहने पर ही वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां तय मात्रा में दूसरे देशों को वैक्सीन की सप्लाई करेंगी और दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करेंगी। भारत सरकार के अनुसार पहले भारत बाहर से पीपीई किट, मास्क, वेंटिलेटर और टेस्टिंग किट का इंपोर्ट कर रहा था, लेकिन आज की स्थिति ये है कि हम सब कुछ अपने देश में ही बना रहे हैं और आत्मनिर्भर हैं। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि भारत से भूटान, नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश या श्रीलंका जैसे एशियन कंट्रीज ने ही वैक्सीन की मांग की है। एशियाई देशों के अलावा और भी कई ऐसे देश हैं भारत से जिन्होंने कोरोना वैक्सीन के लिए संपर्क किया है, जिसमें कुछ ब्रिक्स देश भी हैं। ऐसे में भारत एक बड़े वैक्सीन सप्लायर के रूप में खड़ा हुआ नजर आ रहा है। जानकार ये भी मानते हैं कि अगर शुरुआत में वैक्सीन के निर्यात की खुली इजाजत दे दी जाती है तो इसकी कमी हमें अपने देश में देखने को मिल सकती है। हालांकि स्वास्थ्य सचिव स्तर के अधिकारी किसी प्रकार के प्रतिबंध नहीं होने की बात कह रहे हैं। इसी के साथ एक बड़ी रोचक चीजें भी सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान भी इंडिया फार्मा सेक्टर से वैक्सीन को लेकर गुपचुप तरीके से यानी कि अंदर खाने वैक्सीन को मंगवाने की बात कर रहा है। इसका कारण है कि भारत और पाकिस्तान के रिश्ते, जिसको पाकिस्तान ने कभी सही नहीं करना चाहा है। पाकिस्तान के फार्मा सेक्टर के लोग यह चाह रहे हैं कि जैसे तैसे वैक्सीन दुबई तक पहुंच जाए, वहां से पाकिस्तान लाने का इंतजाम हम खुद कर लेंगे। दोस्तों, दुबई से कई दवाओं की सप्लाई पाकिस्तान में होती है। चाइना ने पाकिस्तान को जो वैक्सीन उपलब्ध कराई है उसकी एफिकेसी का भी अभी कोई प्रमाण नहीं है। वहीं उसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट भी पर डोज 6 से 7 डॉलर बताए जा रहे हैं, जो लगभग 400 से 500 रुपए इंडियन रुपीस में आता है और पाकिस्तान रुपए में इसकी कीमत दोगुनी हो जाती है। भारत वैक्सीन प्रोडक्शन का 60% हिस्सा वर्ल्ड के दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करता है।
भारत की फार्मा कंपनीज का वैक्सीन टेस्टिंग व वैक्सीन की एफिकेसी को लेकर एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। यह भी एक बहुत बड़ा कारण है कि इंडिया पर डिपेंडेंस होने का। दोस्तों, कुछ लोग एफिकेसी और साइड इफेक्ट्स पर सवाल उठा रहे हैं, तो उन्हें दोस्तों एक चीज़ समझनी चाहिए कि ब्राज़ील के राष्ट्रपति जिनको पहला वैक्सीन का जत्था अभी मिला है, उन्होंने एक धन्यवाद करते हुए एक तस्वीर ट्वीट की है जिसमें हनुमान जी की तस्वीर लगाई है संजीवनी लेता, ले जाते हुए। दोस्तों, हेल्थ वर्कर्स के फेज वन वैक्सीनेशन ड्राइव के बाद फेज टू में देश के सभी राज्यों के सीएम सहित देश के पीएम को भी वैक्सीनेशन किए जाने की बात सामने आ रही है। अंत में हम यही कहना चाहेंगे कि जब बाकी देश अपनी डिपेंडेंसी हमारे देश पर शो कर रहे हैं तो हमें अपने देश में निर्मित वैक्सीन की एफिकेसी पर विश्वास करना चाहिए। वैक्सीन हेजिटेंसी को छोड़कर वैक्सीन की फैक्ट शीट को पढ़ के उचित दिशा निर्देश के बाद वैक्सीन को लगवाना चाहिए। दोस्तों, वीडियो आपको पसंद आती है और आ, खास बात यह अगर इन्फॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कुछ कमी नजर आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में सजेशन देकर पॉजिटिव हो या नेगेटिव जैसा भी हो दीजिएगा जरूर। धन्यवाद दोस्तों।